लोकसभा चुनावों में rahul gandhi raebareli और वायनाड दो सीटों से चुनाव लड़े, दोनों जगह से जीत भी गए, लेकिन अब पार्टी ने फैसला किया है कि वो वायनाड सीट छोड़ेंगे, वहां से उनकी जगह priyanka gandhi किस्मत आजमाएंगी। इस कार्ड के जरिए congress ने उत्तर और दक्षिण दोनों की राजनीति को एक साथ साधने की ये कोशिश की है। रायबरेली से ही सांसद बने रहेंगे rahul gandhi और वायनाड से priyanka gandhi चुनाव लड़ने वाली हैं। दो सवाल लगातार बने हुए थे कि क्या rahul gandhi Wayanad छोड़ेंगे या रायबरेली छोड़ेंगे, उसका जवाब मिलता हुआ रायबरेली ही चुना गया है। थोड़ी पशुपेश की स्थिति में खबरें आ रही हैं कि वो थे उस वक्त, लेकिन सोनिया गांधी ने कहा अगर सामने लोकसभा के चुनाव देख लें, क्योंकि जिस तरह प्रदर्शन congress पार्टी ने उत्तर प्रदेश में किया है उसको देखते हुए भी ये सीट न सिर्फ आप अमेठी जीते हैं, आप रायबरेली जीते हैं, सिर्फ अमेठी भी आपने वापस लिया है, तो ये सारे समीकरण देखते और समझते हुए ये फैसला लिया गया कि रायबरेली से ही rahul gandhi सांसद बने रहेंगे और priyanka gandhi, जिनको लेकर सस्पेंस था कि क्या वो चुनाव लड़ेंगी, वो वायनाड से चुनाव लड़ने वाली है।
मेरा रायबरेली से और वायनाड से इमोशनल कनेक्शन है। पिछले पाँच सालों में मैं वायनाड का एम पी था और वायनाड के सब लोगों ने, हर पार्टी के लोगों ने प्यार दिया, तो उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूं और पूरी ज़िंदगी उसको याद रखूंगा। प्रियंका वायनाड से चुनाव लड़ेगी, मगर मैं भी पीरियोडिकली वायनाड जाऊंगा और जो वायदे हमने वायनाड को किए थे उनको हम पूरा करेंगे। रायबरेली का पुराना रिश्ता है, काफ़ी खुशी हो रही है कि मैं उनको फिर से रिप्रेजेंट करूंगा।
भैया की मैं मदद रायबरेली में भी करूंगी और जैसे इन्होंने कहा हम दोनों रायबरेली में भी हम दोनों मौजूद होंगे और वायनाड में भी।
दोनों को दोनों को दो सांसद मिल रहे हैं, <laughs> सिंपल सी बात है।
तो rahul gandhi Wayanad सीट छोड़ेंगे, वहां से priyanka gandhi चुनाव लड़ने वाली है। यह ऐलान होते ही बीजेपी एक बार फिर से congress पर हमलावर हो गई। बीजेपी ने वंशवाद और परिवारवाद के हथियार से congress पर हमला बोला, congress ने भी इस पर पलटवार किया।
हम बैठ के सभी ने, पार्टी ने ये तय कर दिया कि rahul gandhi जी अपना रायबरेली का सीट रखना चाहिए और वायनाड में भी वो प्रियंका जी रहने से वहाँ के लोगों को भी एक हिम्मत मिलेगी कि rahul gandhi जी यहाँ से छोड़े तो भी, वो छोड़े तो छोड़ के तो जाने वाले नहीं है, छोड़े तो भी प्रियंका जी एक, उन्होंने एक ये स्लोगन दिया है। यूपी में जब ये हाथरस का ये हादसा हुआ था तो उस वक्त उन्होंने कहा था, मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, तो वो लड़की लड़ सकती है वहां से।
rahul gandhi जी ने तय किया है कि वो रायबरेली के सांसद बने रहेंगे और वायनाड सीट को त्याग देंगे। इससे दो चीजें स्पष्ट होती है। पहली बात कि परिवारवाद की गाड़ी रायबरेली से अब वायनाड तक वो ले जाना चाहते हैं, और दूसरी बात उससे ज्यादा गंभीर है, उन्होंने कभी भी वायनाड के लोगों को यह नहीं बताया कि वो रायबरेली से भी चुनाव लड़ेंगे, और अब उस सीट को त्याग रहे हैं तो वहां की जनता, जिन्होंने उन्हें बहुत उम्मीद के साथ दूसरी बार चुना है, उनके मन में क्या बीत रही होगी।